कांज फिल्म फेस्टिबल 2019 जिसका इंतिसार हर साल सभी बेस अबली से करते हैं इस फेस्टिबल में ना सिर्फ हॉलिवूड स्टार्स बल्कि बॉलिवूड की भी कई आक्ट्रिस्स नज़राई जिसमें अब तक दिपिका पादुकोन प्रियंका चोपडा, कंगना रनौत के नाम शामिल है जहां देशी गर्ल प्रियंका ने साल कांज 2019 में डेब्यू किया है तो वहीं कंगना और दिपिका इस इवेंट का हिस्सा बन चुकी है इन तीनों के ही लुक्स की काफी चरचाए हो रही है वहीं कंगना ने तो अपने पहले और दूसरे दिन के लुक्स से सभी का दिल जीत लिया लेकिन उसके बाद आई कंगना की फोटो ने लोगों को एक अलग ही टॉपिक दे दिया है दरसल रेड कापिट पर कंगना की एक फोटो है जिसमें वो बहत ही हॉट नजर आ रही है इसमें वो ब्लाक पैंट सूट पहने नजर आ रही है लेकिन लोगों को शायद उनका ये अंदाज लगता है पसंद रही आ रहा है जिस बज़े से उन्हें ट्रोलिंग का साम ना करना पड़ा चले दिखाते हैं आपको लोगों के रियाक्शन यार अब कैसे द्रेस आने लगे इंडस्ट्री में पूरा फुल होकर भी खाली है पता नहीं आने वाले टाइम में सब क्या पहनेंगे कंगना इतना ज्यादा इंस्टा पे दिखाने का क्या मतलब है इतना भी क्यों पहना कंगना को कोई कपड़े दो भाई बहुत गरीबी आ गई है डबलू डबलू इ में जाना है क्या छी ये क्या पहना हुआ है हद है यार तो देखा आपने लोग किस तरह कंगना को ट्रॉल कर रहे हैं वेल तो आपको कंगना का ये लोग कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं